कि उमाता ओं भेहनों का सोने का हिसाब करेंगे उसकी जड़ती करेंगे जानकर इलेंगे और फिर उस उसमपति को बाढ़ देंगे और उनको बाटेंगे जिनको मनमोन सिंग जी की सरकान ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है भाईयो बहनों यह अरबन नक्सल की सोच मेरी माताओं बहनों यह आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे आपके सबसे बड़े नेता जो सबसे उचा पोजिशन इस देश में रखते हैं कैसी कैसी बहकी बहकी बाते हैं पिछले दो दिनों में अब यह शुरू हुआ है कि कॉंग्रेस पार्टी चाहती है कि आपके मंगल सुत्र और आपका सोना आपसे छीन ले सतर सालों से यह देश स्वतंत्र है पच्पन सालों के लिए कॉंग्रेस की सरकार रही है किसी ने आपसे सोना छीना आपके मंगल सुत्र छीने इंद्रा गांधी ने अपना सोना जब जंग हुई थी अपना सोना देश को दिया मेरी मा का मंगल सुत्र इस देश को कुर्बान पिये मोधी की पोलराइजेशन वाली राजनीती से परेशान कटिहार संसद्य शेत्र के गद्दावर उमिद्वार तारिक अनवर को प्रियंका गांधी के ये बोल राहत पहुचा सकते हैं तारिक अनवर शिक्सर लगाने के लिए चुनावी मैदान में डटे हैं कटिहार में 2019 के लोकसभाचुनाओ के अनुसार 41 फीसद मुस्लिम, 11 फीसद यादव, 8 फीसद सामानने, 16 फीसद वाइश, 18 फीसद पिछड़ा और अत्यंत पिछड़ा और 6 फीसद अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के वोटर हैं कुल वोटरों की संख्या 21,04,000 से जादा है तारीक अनुवर के समर्थन में अभी हाल ही में तेजस्वी यादव और वी आईपी के मुकेश सेहनी ने चुनावी सभाकी और जनता को इंडिये सरकार की नीतियों के परती सावधान किया पुरदेश में उसको उत्तर भारत में सबसे ज़्यादा उमीद है तो भीहार से और हमको पूरा उमीद है जिसके पिहार इस बार एक होकर के तारीक साथ को बोड़ देकर कर पाविदा अगर भायचारा नहीं है हमारा समाज आगे नहीं पर रहा है हमारे युबा को रोज़ार नहीं मिल रहा है तो फिर आपको सोचना है कि इसको बदल देना साथियों बदल देना ये देश किसी का जागेर नहीं है साथियों ये अजाद भारत है ये भारत आपका है किसी का के सामने जेडियों के दुलाल चंद गोस्वामी हैं जो लगातार दूसरी बार लोग सभा जाने के परियास में हैं उनके समर्थन में किंद्रिय गिरीह मंतरी अमिश शाह और विहार के सीम नितीश कुमार ने मोर्चा संभाला और चिर परिशित अंदाज में इंडिये उमिद और दूस्टी करन को भी समाप्त करने का काम नरेंद्र मोधी जी नहीं किया है और मोधी जी में हरें विप्क नकाश कौन इतने साला से एक कॉंग्रेस पार्टी और इनके साथी लालू जी कहते थे गरी भी हटाओ मगर गरी भी नहीं हटती थी जाएंगे लिए वह को थाये हैं तर्फ में बेड करेंगे हैं कर देखेंगे जो भी क्याम करना है वो क्याम करेंगे और दों इसना बढ़िया क्राइब ते अट देखेंगे बिहाल लुक्समवात के कंसल्टिंग एडिटर समी आमत का मानना है कि मुस्लिम बहुल चुनाव शित्र में इंडिये उमिदवार को नुखसान उठाना पर सकता है यह चुनाव ऐसे महौर में हो रहा है जब गर्मी बहुत बढ़ रही है और भाशन में भी बहुत ज़्यादा विवादास बात सामने आ रही है इसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का भाशन काफी चैशित है उनके बयान के शिलाब कॉंग्रेस पार्टी और दूसरे पार्टियों के लोग चुनावायोग भी गये हैं अब तक उन पर किसी का रवाइग कोई शारा चुनावा है नहींदिया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मंगल सूत्र की बात कर रहे हैं कॉंग्रेस की नजर महिलाओं के मंगल सूत्र पर है और ये भी कह रही हैं कि आम आदमी के पैसे हैं उनको मुसल्मानों में बांट दिया जाएगा, हलाकि उन्होंने सीधे मुसल्मानों की बात नहीं की, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि जो ज़्यादा बच्चा पैदा करते हैं, तो उनका दरसल इशारा जो है मुसल्मानों की दरफ था, अब एक ताजा मामना मंत्री द्वारा इस तरह खुलनम खुला मंगल सूत्र की बात करना, हिंदु मुसल्मान की बात करना, ये चुनाओं में ऐसा देखनेों को मिल रहा है, जो बहुत ही दुर्भा की पुन माना जा सकता है, भारत जैसे देश के लिए जो दुनिया का सब्चे बड़ा लोगत मा जाता है, जहां कर संविधान से क्लिरिजम की दिवाद करता है, वहां एक प्रधान मंत्री इस तरह धर्म पर आधारित विभाजन कारी बातें कर रहा हो, तो जाहिर है सब को चिंता होगी इसकी, ये कहा जा रहा है कि दरसल वो धर्म के नाम कर लोगों को बाटने की कोशिस क कर रहे हैं, धुर्वी करण की कोशिस कर रहे हैं, ये भी कहा गया कि चुकि पहले चरण में ऐसा लगता है कि भारती जनता पार्टी और इंडियों को बहुत समर्क नहीं मिला, तो उसकी भरपाई के लिए प्रधान मंत्री मोधी ने अपने भाशनों में विकास की बात, वि सीटों पर जेडियो के उमीद्वार हैं, तो वहाँ जेडियो को उमीद्वारों को इसका क्या नुखसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि जेडियो के उमीद्वार जो है, वो से क्लिरिजम की बात करते हैं, वहाँ पर जब मुखमंत्री नुदीश कुमार गये तो उन्हों नहीं मुस्लमानों की पाक की, मुसलमानों के बारे में उन्हें क्या काम किया है, यह गिनवाया। एक और मंतरी मिन इश्कुमार की ये बाते हैं और दूसरी और अर्धाम मंतरी मिन नरेंदर मोधी का वह वय ब्यान है। जिसे hate speech का भी नाम गिया जा रहा है।